यूं तो हर जहाज का एक ही कप्तान होता है, लेकिन अगर जहाज राजनीति के समंदर में गोते लगा रही हो तो फिर दो कप्तान भी हो सकते हैं। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि Digvijay Singh के बयान के बाद अब Congress पार्टी ये तो मान रही है कि सत्ता के दो केंद्र हो सकते हैं, लेकिन साथ ही इसमें तालमेल की किसी भी कमी से इनकार कर रही है। दरअसल Digvijay Singh ने यह कहकर कि सत्ता के दो केंद्र का मॉडल कारगर नहीं है और 2014 में पार्टी सत्ता में आती है तो राहुल गांधी को किसी और को पीएम मनोनीत नहीं करना चाहिए, एक तरह से साफ कर दिया था कि कमान एक हाथ में ही रहे तो बेहतर है। लेकिन Congress पार्टी ने थोड़ी देर में इसे Digvijay Singh का निजी बयान बता दिया और यह भी साफ कर दिया कि भविष्य में ऐसा मॉडल ही कारगर होगा। लेकिन सवाल यह कि क्या वाकई इस वक्त देश में सत्ता दो हाथों में है? क्या सत्ता के दो केंद्र बेहतर होते हैं? क्या उनमें चेक बैलेंस की गुंजाइश ज्यादा होती है या उनकी वजह से फैसले टलते हैं? और क्या Congress को यह सिस्टम वाकई रास आया है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ कुछ खास मेहमान जुड़ रहे हैं। हमारे साथ विनोद अग्निहोत्री साहब हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ महाबल मिश्रा साहब भी जुड़ रहे हैं जो कि सांसद हैं Congress के। बहुत स्वागत है महाबल मिश्रा साहब आपका। थोड़ी देर में हमारे साथ बीजेपी के नेता विजय गोयल भी जुड़ेंगे। लेकिन महाबल मिश्रा साहब, मैं आपसे ही शुरुआत करूंगा इस चर्चा की, लेकिन उससे पहले जो पूरी खबर है, किस तरीके से Digvijay Singh का बयान आया, Congress पार्टी ने क्या कहा, उस पर एक नजर डाल लेते हैं।
Sonia Gandhi और Manmohan Singh के बीच जैसा तालमेल है वैसा पहले कभी नहीं दिखा। ये आने वाले दिनों के लिए भी मिसाल है। ये बात पार्टी के वरिष्ठ महासचिव जनार्दन द्विवेदी ने कही।
Congress अध्यक्ष श्रीमती Sonia Gandhi और प्रधानमंत्री डॉक्टर Manmohan Singh के जो संबंध रहे हैं, वैसा उदाहरण आमतौर से नहीं मिलता है।
ये Digvijay Singh के एक पुराने बयान का जवाब है। तब Digvijay Singh ने सत्ता के दो केंद्रों को सही नहीं बताया था। ये भी कहा कि पार्टी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। अब दूसरे नेता कह रहे हैं कि ये दिग्विजय की निजी राय है और पार्टी को सोनिया और मनमोहन के तालमेल से फायदा हुआ है।
अब जनार्दन द्विवेदी जी ने बहुत क्लैरिटी से समझा दिए हैं, ये मान के हम आगे चलेंगे और इसमें और कोई दो राय नहीं है।
UPA चेयरमैन और प्रधानमंत्री का जो संबंध रहा है, एक आदर्श रहा है और मैं समझ सकता हूं दोनों के टीम वर्क के वजह से ही जो हमारे पार्टी के वरिष्ठ नेता जनार्दन द्विवेदी जी ने कहा है, आज उपलब्धियां जो UPA की रही हैं दोनों के तालमेल के वजह से रही।
वैसे इन बयानों के बावजूद ये सवाल तो बना ही रह जाता है कि किस रणनीति के तहत Digvijay Singh ने ये बात कही।
दिग्विजय के बयान ने Congress पार्टी के भीतर के सियासी मौसम को गर्म कर दिया, तो अब जनार्दन द्विवेदी के इस बयान ने इस मौसम की तरह Congress पार्टी के भीतर के मौसम को ठंडा करने की कोशिश की है। लेकिन चुनाव के पहले दोनों के ये बयान काफी सवालों को पैदा करते हैं, जिनके जवाब आहिस्ता आहिस्ता हमारे सामने आएंगे।
नई दिल्ली से कैमरामैन मदन लाल के साथ मैं कुमार विक्रांत सिंह, NDTV India.
कुछ जवाब तो आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगे, ये विक्रांत कह रहे हैं, लेकिन कुछ सवालों के जवाब हम तलाशने की कोशिश कर रहे हैं अपने कुछ खास मेहमानों के जरिए, जिसमें विनोद अग्निहोत्री साहब और महाबल मिश्रा साहब हमारी मदद करेंगे। महाबल मिश्रा साहब, ये जो सत्ता के दो केंद्र होते हैं, इसके नफा नुकसान का जिक्र तो हम करेंगे, लेकिन एक सवाल मन में तो पहला यह है कि Digvijay Singh पार्टी के इतने बड़े नेता हैं, वरिष्ठ नेता हैं, पुराने नेता हैं, अगर ये उनकी निजी राय भी है कि सत्ता के दो केंद्र जो हैं वो सही नहीं है, ये मॉडल सही नहीं है पार्टी के अंदर, तो ये राय उनके मन में क्यों आ रही है आखिर? ऐसी स्थिति क्यों पैदा हो रही है?
मैं माननीय हमारे Digvijay Singh जी बहुत वरिष्ठ नेता हैं, उनके बारे में कुछ नहीं कह सकता, वो किस परिप्रेक्ष्य में कहे, लेकिन जनार्दन द्विवेदी जी महा, हमारे माननीय महासचिव हैं और बहुत सारे नेतागण कहा है। दो सेंटर में तो आपको डी के बरुआ और स्वर्गीय इंदिरा गांधी भी प्रधानमंत्री डी के बरुआ अध्यक्ष हुआ करते थे, बहुत सारे लोग में हुआ है। तो दो सत्ता का केंद्र नहीं है। मैं समझता हूं दोनों का समन्वय इतना अच्छा, UPA वन, वन देखें, UPA टू देखें, समन्वय रहा है, ऐसा कोई सत्ता का दो केंद्र दिखाई नहीं देता है। और बहुत अच्छी तरह से सरकार चल रही है, काम कर रही है और कोई सत्ता का दो केंद्र दिखाई नहीं देता और जो काम हो रहा है दोनों का समन्वय से हो रहा है और बहुत अच्छा समन्वय दिखाई दे रहा है।
या, यानी आप Digvijay Singh के बयान से इत्तेफाक नहीं रखते हैं, आपको ऐसा महसूस नहीं हुआ पार्टी के अंदर?
नहीं, वो किस परिप्रेक्ष्य नहीं, किस परिप्रेक्ष्य में कहा मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन जो जनार्दन द्विवेदी साहब ने कहा है, जो सत्ता के दो केंद्र नहीं बड़े समन्वय से काम हो रहा है, तो मुझे लगता है जो समन्वय से UPA वन देखा, UPA टू देखा, हम लोग सांसद चार साल से हैं, मुझे नहीं कोई डिफरेंस दिखाई दिया और ना कोई हमको दिखाई दिया जब भाई अंतर है। हर काम समन्वय से होता है। UPA के चेयरमैन हमारे श्रीमती Sonia Gandhi जी हैं, जब कभी भी बात आती है तो UPA के चेयरमैन की हैसियत से प्रधानमंत्री की मीटिंग भी लेकर के काम करते, उसमें कोई अंतर तो दिखाई नहीं दिया।